हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका। आज मैं आप सबके साथ pyaz ke pakode की एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। नॉर्मल जैसे pyaz ke pakode आप बनाते हैं ना, उससे ये टोटली डिफरेंट है और बहुत ही टेस्टी बनता है। इस तरह के pyaz ke pakode बनाएंगे अगर आप एक बार तो हर बार ऐसा ही बनाना चाहेंगे। जो भी खाएगा आपके तारीफ़ करता रह जाएगा। बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए बनाते हैं। मैंने एक बाउल में ले लिया है बेसन। बेसन मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ कटोरी। आप चाहें तो किसी मेजरिंग कप से नाप के ले सकते हैं। 200 ग्राम जितना बेसन है। स्वाद के हिसाब से मैंने इसमें नमक डाल दिया है, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च दिया है मैंने। थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दिया है और एक चम्मच जितना हम ले लेंगे अजवाइन। इसे हाथों से रगड़ के अच्छे से डाल दें, इससे बढ़िया सा फ्लेवर आ जाएगा इसमें। इन सारे सूखे चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार सूखे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो बढ़िया तरीके से मिक्स हो जाता है। अब हम इसमें क्या करेंगे, पानी डालेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसका बैटर तैयार करना है। नॉर्मल जैसे बैटर बनता है वैसे नहीं बनेगा, ये थोड़ा सा गाढ़ा बनता है। इसीलिए हम बैटर को जितना परफेक्ट बनाएंगे पकोड़ा भी उतना ही परफेक्ट बनेगा। मतलब बहुत ही अच्छे पकोड़े बनके तैयार होंगे। अगर दोस्तों आप पहली बार pyaz ke pakode बनाना सीख रहे हैं या फिर आपने वही पुराने तरीके के पकोड़े खा के थक गए हैं और कुछ नया बना के खाना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए, क्योंकि आज के रेसिपी में आप दो तरीके के बढ़िया पकोड़े बनाना सीख जाएंगे। देखिए हमारा ये जो बैटर है ये तैयार हो गया है, एकदम गाढ़ा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। यहाँ पर मैंने चार प्याज लिया है और सबको मैंने ऐसे लंबे लंबे टुकड़ों में काटा है जैसे इसमें से लच्छे बन पाए। चार प्याज मैंने यहाँ पर लिया है मीडियम साइज़ के। थोड़े सा इसमें हम डाल देंगे धनिया पत्ता। अभी यहाँ पर मैं ले रही हूँ तीखी वाली हरी मिर्ची चार। अगर आप ये बच्चों के लिए बना रहे हैं, अगर कम तीखा खाना चाहते हैं तो मिर्च की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। अभी इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। प्याज का पकोड़ा है इसलिए बहुत सारा प्याज हमने डाला है। आप चाहें तो प्याज की क्वांटिटी थोड़ा कम भी कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढककर दो तीन मिनट के लिए हम साइड में रख देते हैं। जैसे।
इसमें जो प्याज हमने डाला है ना, वो थोड़ा सा श्रिंक हो जाएगा और बैटर भी बढ़िया से सेट हो जाएगा। इसे अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे, जैसे जो प्याज के लच्छे जो बच गए हैं, जो नहीं खुले हैं, वो अच्छे से खुल जाए और बैटर भी बढ़िया से मिक्स हो जाए। अब इस तरह से क्या करना है, थोड़ा सा ज़्यादा लेना है, मतलब ज़्यादा बड़े साइज़ का लेके बैटर तेल में फ्राई करना है। मैंने तेल को बढ़िया सा गर्म कर लिया है, एकदम हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करना है और इसे सिर्फ एक मिनट में ही पलट दें। जैसे हल्का सा सुनहरा हो जाए नीचे की तरफ तभी इसे पलट दें और एक से दो मिनट के अंदर ही इसे तेल से निकाल लेना है। बहुत ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ दो मिनट में ही हम इसे तेल से निकाल लेंगे। आपने इस तरह के पकोड़े कभी बनाए नहीं होंगे तो आप ये तरीका आज पहली बार देख रहे होंगे तो पूरा ज़रूर देखिएगा। अब हम इसे तेल से निकाल लेंगे और इसी तरह से ही जितना हमने बैटर तैयार किया है ना, सारे बैटर से इस तरह के पकोड़े बना लेंगे। जितना बर्तन में आ जाए उतना लेना है और थोड़े बड़े साइज़ में ही लेना है, छोटे-छोटे बिल्कुल भी नहीं बनाइएगा, थोड़े बड़े साइज़ का ही बनाना है। तुरंत ही तेल में डालने के बाद इसे पलट देंगे और निकालेंगे। ये मेरा दूसरा बैच है। इसी तरह से ही मैंने सारे पकोड़े को फ्राई करके निकाल लिया है। देखिए ये कितना अच्छा दिख रहा है, बहुत ही बढ़िया लगता है दोस्तों इस तरह का पकोड़ा, ज़रूर ट्राई करिएगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए ना, प्लीज़ लाइक और शेयर तो ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए अब हम इसे सब साइड में रख लेते हैं। देखिए ये सारे पकोड़े तैयार हैं। अब शुरू करेंगे इसका दूसरा प्रोसेस। एक पकोड़ा लेना है, इसे इस तरह से प्लेट या कहीं भी सपाट जगह पे रख के एक फ्लैट कटोरी या प्लेट से इसे दबाना है। देखिए आप देख सकते हैं ये प्लेट के पीछे कैसे कच्चा बेसन लगा है, मतलब ये जो पकोड़ा है ना ये अंदर से कच्चा है। आपको इसी तरह से ही कच्चा वाला पकोड़ा बना के इस तरह से प्रेस करना है। जैसे बड़े बनाए जाते हैं उसी तरह से ही हमने इसे शेप दे दिया है। आपको जब ये प्रेस करना हो तो आप इतना ध्यान रखना है कि चारों तरफ से बराबर से प्रेशर देके इसे दबाएं, जैसे ये एक समान बने, मतलब कहीं से मोटा या कहीं से पतला ना बने। अगर कहीं से मोटा या पतला बनेगा तो फिर एक समान ये कुरकुरा नहीं बनेगा। देखिए इसी तरह से ही मैंने सब प्रेस करके रख लिया है और इसे ज़्यादा दबाना नहीं है, नहीं तो फिर ये टूट सकता है। देखिए अब हम क्या करेंगे, इस तरह से एक पीस लेंगे और इसे गरम तेल में फ्राई करेंगे जब तक ये सुनहरा हो ना जाए। जितना आपके बर्तन में आ जाए उतना आप ले सकते हैं।
इसे अब हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसे तब तक फ्राई करना है जैसे ये चारों तरफ से बढ़िया सा गोल्डन कलर हो जाए और कुरकुरा भी हो जाए। जैसे देखिए इसे उलट पुलट कर लेंगे। इस तरह का पकोड़ा है ना, ये बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आपको सॉफ्ट वाले पकोड़े खाना है, जैसे हमने पहली बार में बनाया था ना जो पकोड़ा, उसे क्या करना है, थोड़ा अच्छे से पका लेना है दो तीन मिनट तक। दो तीन मिनट पका लेने पर वो बढ़िया सा पकोड़ा बन जाएगा। अगर आपको क्रिस्पी एकदम मज़ेदार पकोड़े खाना है, थोड़ा अलग टेस्ट वाला, तो आप इस तरह से इसे डबल फ्राई कर सकते हैं। डबल फ्राई करने के बाद ये बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों। इसके साथ आपको कोई चटनी या सॉस की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़े से तले हुए मिर्ची ले लीजिए, ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला और काला नमक छिड़क दीजिए। बस तैयार है हमारे मज़ेदार pyaz ke pakode. ये प्याज के बड़े भी कह सकते हैं आप इसे, बहुत ही टेस्टी लगता है। ज़रूर ट्राई करें। वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.